Janmashtami special golden magic box मैंने कैसे बनाया है, आइए हम देखते हैं। पूरा वीडियो एंड तक देखेगा। मैंने ये vanilla cake गैस के ऊपर बेक किया है और ये white truffle है और ये whipping icing है। Sugar syrup में मैंने प्योर kesar डाला है। White truffle में मैंने कुछ सेफ्रॉन ड्रॉप्स एसेंस डाले हैं। ये वाला मैंने एसेंस डाला है और sugar syrup में प्योर kesar के कुछ धागे डाले हैं। और अब मैं pista को इस तरह से स्लाइस कर रही हूँ क्योंकि ये Golden Magic Box kesar pista flavour का है, तो इसमें प्योर अच्छे से pista डालने से रिचनेस आएगा। अभी मैं Golden Box में के पहले मैं White Truffle डाल रही हूँ, उसको थोड़ा स्प्रेड कर रही हूँ इवनली। इसके ऊपर मैं vanilla cake रख रही हूँ अंदर और थोड़ा छोटा है आपको चाहिए सेम मेजर डाल सकते हो। इसके ऊपर मैं sugar syrup इस तरह से स्प्रेड कर रही हूँ, अच्छे से स्प्रेड करना है, अच्छे से उसको इवनली स्प्रेड करना है। अभी मैं इसके ऊपर whipping icing स्प्रेड कर रही हूँ इस तरह से आइसिंग बैग के हेल्प से, और पूरा इवनली अच्छे से उसको स्प्रेड करना है और पूरा अच्छे से एंड उसके पूरा एजिस तक आइसिंग को फैलाना है और नीट करना है। देखिए मैं कैसे कर रही हूँ। इस तरह से हमें whipping icing के बाद हमें white truffle डालना है और उसके अंदर pista डालना है। White truffle डालने के बाद, pista डालने के बाद और थोड़ा और white truffle डालना है। ये देखिए इस तरह से टेपिंग करके pista डालना है और ऊपर White chocolate मेल्ट करके मैं स्प्रेड कर रही हूँ और वो इवनली स्प्रेड कर रही हूँ। ये देखिए White chocolate अच्छे से स्प्रेड स्प्रेड कर रही हूँ। इसके बाद वापस हम pista स्प्रेड कर रहे हैं, ये देखिए। और वो मेन pista के केक है तो उसको pista अच्छे से डालना है तो रिच लगेगा, हमारा मैजिक Golden Box का लुक और भी अच्छा आएगा। तो ये देखिए ये इस तरह से हमारा लवली ब्यूटीफुल केक बन चुका है। इसके ऊपर मैं matki बनाने जा रही हूँ। ये ब्लू कलर का मैं ओवल शेप में करके ऊपर से ये matki का शेप कर रही हूँ और इस तरह से फिंगर की से बाहर थोड़ा हट निकाल के उसको शेप करती हूँ। Fondant फिगर से ये matki बना रही हूँ और इस स्टिक्स की वजह से अंदर स्पेस कर रही हूँ ताकि matki का लुक और भी अच्छा लगे और रियल लगे। इसके अंदर मैं बचा हुआ थोड़ा बहुत ट्रफल है, वो अब मैं इसके अंदर बचा हुआ थोड़ा ट्रफल रख दिया था, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ। जितना आपको चाहिए उतना आप डाल सकते हो। ये White Truffle अभी ऊपर तक मैं थोड़ा थोड़ा करके अच्छे से फिनिशिंग करके उसका मार्जिन तक ऊपर तक मैं कर रही हूँ। अभी जो हमारा कृष्ण भगवान हमारे घर का कान्हा मुझे ये केक मैजिक बॉक्स बनाने में हेल्प करा है, ऊपर से गार्निशिंग करा है, वाइट Fondant से छोटे-छोटे बॉल करके उसको Makhan का शेप दे रहा है, matki के ऊपर आसपास लगा रहा है। वो बहुत एक्साइटेड है, आज Jhanmashtami है इसीलिए। तो अब ये देखिए matki बन गई है और ये मैजिक बॉक्स हमारा बन गया है। श्री कृष्ण को भी गोपाल, लड्डू गोपाल को हमने अच्छे से नए कपड़े पहनाए हैं और उसको श्रृंगार किया है। ये Golden Box हमारा बन चुका है। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है और ये हमारा पूरा ट्रे बन चुका है श्री कृष्ण भगवान को। अभी हम प्रेयर करेंगे। ये सब बच्चे मिलके सब ये हैमर से मैजिक बॉक्स को ऊपर से केक को हैमर से कट कर रहे हैं। ये देखिए बच्चे एंजॉय कर रहे हैं और बहुत बहुत अच्छा लग रहा है बच्चों को। ये देखिए सब बच्चे मिलके आज सेलिब्रेशन कर रहे हैं। इतना अच्छा श्री कृष्ण का आज बर्थडे है। Happy Janmashtami to all of you.